साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो हिन्दी लिखना सीखें Special Video। hindi likhna सीखें Special Video में हम आपको बहुत ही बारीकी से हिज्जे कर करके, मात्राओं का उच्चारण करके और उच्चारण से किस तरह से शब्द बनेगा, इस तरह से बहुत ही समझाकर बहुत ही आराम से आपको हिंदी लिखना बताते हैं। इस वीडियो के द्वारा आप हिंदी लिखना बहुत ही जल्दी सीख जाएंगे। तो वीडियो पूरा देखिए और हमारे साथ साथ लिखने का अभ्यास भी कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर हम एक छोटी सी कहानी लेकर आए हैं। कहानी का शीर्षक है श्रवण कुमार, जो कि आपने पहले भी बहुत बार पढ़ी और सुनी होगी। तो आइए एक बार हम इस कहानी को पढ़ लेते हैं। छोटी सी कहानी है, छोटे से शब्द हैं, एक छोटा सा वृत्तांत है। तो पहले हम एक बार इसे पढ़ लेते हैं, उसके बाद में इन्हीं शब्दों को, इसी कहानी को हम लिखने का अभ्यास करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं, पढ़ लेते हैं। एक बार श्रवण कुमार के माता-पिता ने अपने बेटे से कहा कि हमें सब तीर्थों की यात्रा करने की बड़ी इच्छा है, पर हम अकेले कहीं भी नहीं जा सकते। तुम हमें किसी भी प्रकार तीर्थ यात्रा तीर्थ यात्रा करा दो। श्रवण कुमार ने एकदम कहा कि मैं अवश्य आपकी इच्छा पूरी करूंगा। उनको तीर्थ यात्रा पर ले जाने के लिए श्रवण कुमार ने कांवर बनाई और दोनों पलड़ों में अंधे माता पिता को बिठाया तथा सारे तीर्थों की यात्रा कराई। माता पिता की इस प्रकार सेवा करके श्रवण कुमार का नाम संसार में अमर हो गया। तो आइए इन्हीं शब्दों को, इसी कहानी को हम लिखने का अभ्यास करें। इसी कहानी के माध्यम से हम हिंदी लिखने का अभ्यास करें। आइए हम लिखना सीखें। आप भी अपना कॉपी और पेन लेकर हमारे साथ साथ लिखिए। आज का पहला शब्द था एक। एक बार, यानी कि एक। एक एक बहुत ही सरल शब्द है, बिना मात्रा का शब्द है। लिखेंगे ए और क, एक। बहुत ही सरल और बिना मात्रा का शब्द है एक। बार, बा, बा के साथ आ का उच्चारण हो रहा है तो बा में बड़े आ की मात्रा लिखी जाएगी, बा। र, रा के साथ कोई उच्चारण नहीं तो रा खाली रहेगा, बार। एक बार। श्रवण, स्रा, स्रा आप लोगों ने पढ़ा होगा, छोटा बड़ा जब पढ़ा है तो हाँ आप स्रा पढ़ते हैं तो ये हुआ स्र। वा, वा और अणा, श्रवण भी अमात्रिक शब्द है, श्रा और अणा वण, श्रवण, ठीक है। कुमार, कु, का के साथ ऊ का उच्चारण है और कम देर के लिए है कु, ठीक है, तो का में ऊ की मात्रा रहेगी। कुमार, माँ, माँ का उच्चारण ज़्यादा देर तक है। जब किसी अक्षर का उच्चारण ज़्यादा देर तक होता है उसमें बड़े आ की मात्रा लिखी जाती है। तो हो गया कुमार, रा के साथ कोई उच्चारण नहीं तो रा खाली, ठीक है। यदि हम गलती से माँ में बड़े आ की मात्रा ना लिखें तो हो जाएगा कुमर, कुमर गलत हो जाएगा, हमको चाहिए कुमार, तो कुमार के लिए माँ में बड़े आ की मात्रा लिखी जाएगी, ठीक है। कुमार के, का के साथ काय का उच्चारण हो रहा है, के, ए का उच्चारण हो रहा है, तो का में ए की मात्रा लिखी जाएगी। के माता पिता, माता, माँ, माँ को देर तक उच्चारण किया जा रहा है तो माँ में भी बड़े आ की मात्रा, और ता, ता को भी देर तक उच्चारण किया जा रहा है तो ता में भी बड़े आ की मात्रा। यदि गलती से हम ता में बड़े आ की मात्रा ना लिखें तो हो जाएगा मात, हमको लिखना है माता, तो माता के लिए ता में बड़े आ की मात्रा लिखी जाएगी, ठीक है। माता पिता, यहाँ पर हम योजक चिन्ह लिख देते हैं क्योंकि माता पिता जब लिखते हैं तो ये योजक चिन्ह साथ में जरूर लिखते हैं, ठीक है। माता पिता, पी, पा के साथ ई का उच्चारण हो रहा है और कम देर के लिए हो रहा है पिता, तो जब कम देर के लिए होता है तो छोटी ई की मात्रा लिखी जाती है, ठीक है। पिता, ता के साथ आ का उच्चारण, ता का उच्चारण देर तक तो ता में बड़े आ की मात्रा, पिता। माता पिता ने, ने, ने का उच्चारण है तो ना का उच्चारण है, ना के साथ ए का उच्चारण है तो ना में ए की मात्रा, ने अपने, ध्यान दें अपने, अप, आ के साथ कोई उच्चारण नहीं है तो छोटा आ, यदि बड़ा आ लिख दें तो हो जाएगा आपने, हमको लिखना है अपने तो छोटा आ लिखेंगे, ठीक है। और प, अप, ठीक है, ने, ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा हो गया अपने। बेटे, बेटे, बे, बा के साथ भी ए का उच्चारण हो रहा है तो बा में ए की मात्रा। टे, टा के साथ भी ए का उच्चारण हो रहा है, टे, तो टा में भी ए की मात्रा हो गया बेटे। अगला शब्द है से, से, सा के साथ भी ए का ही उच्चारण हो रहा है, से, तो सा में भी ए की मात्रा, बेटे से। कहा, कहा, क, का के साथ कोई उच्चारण नहीं तो का खाली रहेगा। हा, हा का उच्चारण देर तक है तो हा में बढ़िया की मात्रा हो जाएगा कहा, कहा, ठीक है। यदि हम गलती से का में भी बढ़िया की मात्रा लिख दें तो हो जाएगा काहा, काहा नहीं ठीक है, हमको लिखना है कहा, तो कहा में का में बढ़िया की मात्रा नहीं लिखी जाएगी, हा में बढ़िया की मात्रा लिखी जाएगी। कहा कि, कि अब का के साथ ई का उच्चारण है और कि यानी कि कम देर के लिए है तो छोटी ई की मात्रा लिखी जाएगी। कहा कि हमें, हमें, ह, हा के साथ कोई उच्चारण नहीं है तो हा खाली लिखेंगे हम लोग, यानी खाली यानी कोई मात्रा नहीं। में, माँ के साथ भी ए का उच्चारण तो माँ में ए की मात्रा। अब हो गया हमें, और हमें के लिए हमें अनुस्वार बिंदु लिखनी है। हमें जब भी लिखें तो आप अनुस्वार बिंदु में माँ में, माँ में ए की मात्रा के साथ अनुस्वार बिंदु अवश्य लिखें, ठीक है। हमें सब, सब बहुत ही सरल शब्द है और अमात्रिक शब्द यानी बिना मात्रा का, सा और बा सब, ठीक है। सब तीर्थों, ती, ता के साथ ई का उच्चारण और देर तक है तो ता में बड़ी ई की मात्रा। तीर्थों, रा का उच्चारण बहुत कम देर के लिए है और था के साथ है थो, तो था में ओ की मात्रा, क्योंकि ओ का उच्चारण हो रहा है, थो, ओ का उच्चारण तो था में ओ की मात्रा। और यहाँ पर रा का उच्चारण हो रहा है तीर, र कम देर के लिए और था के साथ हो रहा है तीर्थों, ठीक है, तो था में रेफ की मात्रा के रूप में रा लिखा जाएगा, ठीक है। और थो, ओ, नाक से कुछ कुछ आवाज़ आ रही है उसके लिए अनुस्वार बिंदु, ठीक है। तीर्थों की, तीर्थों की, की यानी कि का के साथ ई का उच्चारण की और देर तक है तो बड़ी की मात्रा। यहाँ पर हमने का में छोटी की मात्रा लिखी क्योंकि की कम देर तक उच्चारण था, यहाँ पर की ज़्यादा देर तक उच्चारण है तो का में बड़ी की मात्रा लिखी जाएगी। यात्रा, अगला शब्द है यात्रा, या, या का उच्चारण देर तक है तो या में बढ़िया की मात्रा। त्रा, त्रा भी का उच्चारण भी देर तक है, त्रा में भी बढ़िया की मात्रा। यात्रा करने, करने, का, का के साथ कोई उच्चारण नहीं है, का खाली, रा के साथ कोई उच्चारण, रा भी खाली, कारा कर ने। अब ना के साथ उच्चारण है ए का, तो ना में ए की मात्रा। करने की, जैसे कि हमने यहाँ पे की लिखा है ऐसे हम यहाँ पे की लिखेंगे, ज़्यादा समय नहीं लगाएंगे, की लिख दें, का में बड़ी ई की मात्रा की, करने की बड़ी, अब लिखेंगे बड़ी, ध्यान दें बड़ी, बा के साथ कोई उच्चारण नहीं तो बा खाली लिख देंगे यानी बिना मात्रा के। ड़ी, ड़ी लिखेंगे तो ड़ी ई का उच्चारण हो रहा है तो देर तक हो रहा है तो बड़ी ई की मात्रा, ठीक है। यहाँ पे एक बिंदु भी लिख देंगे क्योंकि ये डा है, वैसे अब बिंदु लिखिए तो डा हो जाएगा, ठीक है। बड़ी इच्छा, इच्छा लिखेंगे, इच्छा, ई, ई और चा का उच्चारण बहुत कम देर के लिए तो आधा चा। छा, छा का उच्चारण आ के साथ है यानी देर तक है तो छा में बड़े आ की मात्रा। इच्छा है, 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 हा के साथ ए का उच्चारण तो हा में ए की मात्रा है, विराम लिख देंगे।
अर्ध विराम लिखेंगे, ठीक है, यानी अल्प विराम लिखेंगे। और आगे लिखेंगे पर, पर बहुत ही सरल शब्द बिना मात्रा का, तो पा और रा पर। हम, हम भी बहुत सरल शब्द है और बिना मात्रा का है, हा और म हम। पर हम अकेले, ध्यान दें अकेले, आ छोटा आ लिखा जाएगा क्योंकि आ कम देर के लिए है। केले, का, का के साथ एक ही मात्रा के, ला के साथ भी एक ही मात्रा है तो ला में भी एक ही मात्रा, के ले ले है, एक का उच्चारण हो रहा है तो हो गया अकेले। कहीं भी, कहीं, क, का के साथ कोई उच्चारण नहीं तो का खाली, ही, हा के साथ ई का उच्चारण और साथ में नाक से आवाज आ रही है तो अनुस्वार बिंदु। कहीं भी, कहीं भी, भी, भा के साथ ई का उच्चारण तो भा में बड़ी ई की मात्रा भी, ठीक है, भी। नहीं, नहीं, न खाली के ना के साथ कोई उच्चारण नहीं, और ही, ही, हा के साथ ई का उच्चारण और साथ में अनुस्वार बिंदु भी है, जब भी नहीं लिखे तो अनुस्वार बिंदु बस लिखेंगे, ठीक है। नहीं, जा, जा, जा के साथ आ का उच्चारण, जा का उच्चारण देर तक तो जा में बड़े आ की मात्रा जा। सकते, सक, सा और का सक ते, ता के साथ ए का उच्चारण तो ता में एक ही मात्रा सकते, विराम लिख देंगे। इतना इतना पढ़ लें। एक बार श्रवण कुमार के माता पिता ने अपने बेटे से कहा कि हमें सब तीर्थों की यात्रा करने की बड़ी इच्छा है,पर हम अकेले कहीं भी नहीं जा सकते। आगे लिखेंगे, तुम हमें, तुम, तू, ता के साथ ऊ का उच्चारण है, कम देर के लिए है तो ता में छोटे ऊ की मात्रा, और म, माँ खाली, माँ के साथ कोई उच्चारण नहीं, हो गया तुम। यदि हम गलती से ता में बड़े ऊ की मात्रा लिख दें तो हो जाएगा तुम, तुम ठीक नहीं है, ठीक है तुम, तो ता में छोटे ऊ की मात्रा ही, ही लिखी जाएगी। तुम हमें, ह, ह में, माँ के साथ ए का उच्चारण, साथ में अनुस्वार बिंदु, हमें, तुम हमें किसी, अगला शब्द है किसी, की, का के साथ ई का उच्चारण है और कम देर के लिए है तो का में छोटी की मात्रा, सी, सा में भी ई का उच्चारण है लेकिन देर तक है तो सा में बड़ी की मात्रा, किसी, किसी, ठीक है, किसी भी, अब भा के साथ ई का उच्चारण देर तक तो भा में बड़ी की मात्रा जिसे हमने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। भी प्रकार, प्र, पा में पदेंद्र, प्र, का, का के साथ आ का उच्चारण, का में बड़े आ की मात्रा, रा खाली, र, प्रकार, प्रकार तीर्थ यात्रा करा दो। तीर्थ, ती, ता के साथ बड़ी का ई का उच्चारण है तो बड़ी ई ही लिखी जाएगी क्योंकि ती देर तक है। तीर्थ जैसे हमने ऊपर लिखा था, था, था में रेफ की मात्रा तीर्थ, यात्रा या में बड़िया की मात्रा, त्रा, त्रा में भी बड़िया की मात्रा हो गया यात्रा। तीर्थ यात्रा करा, करा क, का के साथ कोई उच्चारण नहीं तो का खाली, रा, रा के साथ आ का उच्चारण तो रा में बड़े आ की मात्रा करा। दो, अब दा के साथ उच्चारण हो रहा है, दो ओ का उच्चारण हो रहा है तो दा में ओ की मात्रा दो, विराम लिख देंगे। तुम हमें किसी भी प्रकार तीर्थ यात्रा करा दो। आगे लिखेंगे श्रवण कुमार ने, श्रवण कुमार ने, श्रवण जैसा कि हमने ऊपर लिखा था, श्रवण, श्रा वा और अणा, श्रवण। कुमार का, का के साथ उ का उच्चारण, छोटे उ का, तो का में छोटे उ की मात्रा, कु मा, माँ के साथ आ का उच्चारण तो माँ में बड़े आ की मात्रा और रा खाली, क्यों रा के साथ कोई उच्चारण नहीं है तो हो गया कुमार। श्रवण कुमार ने, ने ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा ने, एकदम, एकदम ए और का एक, दा और मादम, ये चार अक्षरों का अमात्रिक शब्द है, यानी कि कोई भी मात्रा नहीं है इसमें। ए का एक, दम दम, एकदम, कहा, कहा, का, का के साथ कोई उच्चारण नहीं, हा के साथ आ का उच्चारण तो हा में बढ़िया की मात्रा कहा। कि, जैसे कि हमने ऊपर की लिखा था कि का में छोटी की मात्रा लिखते हैं तो की हो जाता है, ठीक है। कहा कि मैं, मैं, माँ के साथ ए का उच्चारण तो माँ में ऐ की मात्रा, और मैं जब भी लिखे तो साथ में अनुस्वार बिंदु अवश्य लिखें। मैं अवश्य, अवश्य अ, कम देर के लिए आ का उच्चारण है तो छोटा आ लिखा जाएगा। वा अवश्य, शा बहुत कम देर के लिए तो आधा सा लिखा जाएगा। जब किसी अक्षर का शब्द में कम देर तक उच्चारण होता है उसे आधे रूप में लिखते हैं, ठीक है, आधा सा और या, अवश्य, ठीक है, अवश्य। मैं अवश्य आपकी, आ, आ देर तक है तो आ में बढ़िया की मात्रा आ, प, पा के साथ कोई उच्चारण नहीं तो पा खाली, की, का के साथ ई का उच्चारण देर तक तो का में बड़ी की मात्रा आपकी, इच्छा, इच्छा ई, आधा चा, क्यों चा का उच्चारण कम देर के लिए है, और छा, छा का उच्चारण ज़्यादा देर के लिए है तो इच्छा में बढ़िया की मात्रा, इच्छा आपकी इच्छा पूरी, पू, पू, पा में बड़े ऊ की मात्रा तो पू हो जाएगा, री, रा में बड़ी की मात्रा री हो जाएगा, पूरी करूँगा, करूँगा, का रू, रा में बड़े ऊ की मात्रा और साथ में चंद्र बिंदु, क्यों करूँ, नाक द्वारा आवाज आ रही करूँ, गा, गा के साथ आ का उच्चारण तो गा में बड़े आ की मात्रा करूँगा। ठीक है, विराम लिख देंगे, पढ़ लेंगे एक बार। श्रवण कुमार ने एकदम कहा कि मैं अवश्य आपकी इच्छा पूरी करूँगा। आगे लिखेंगे उनको, उनको, उन छोटा ऊ और ना उन, को, का के साथ ओ का उच्चारण तो का में ओ की मात्रा, उनको। तीर्थ यात्रा, जैसे कि हमने ऊपर लिखा तीर्थ यात्रा, जल्दी से लिख देते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा है इसी तरह से ता, ता में बड़ी की मात्रा, था, था में रेफ की मात्रा, तीर्थ, या में बड़िया की मात्रा और तरा में भी बड़िया की मात्रा, तीर्थ यात्रा। उनको तीर्थ यात्रा पर, पा रा पर, पा में कोई उच्चारण नहीं, रा में कोई उच्चारण नहीं, तो पा रा पर, दो अक्षरों का अमात्रिक शब्द पर, बहुत ही सरल शब्द होता है पर। तीर्थ यात्रा पर ले, ला के साथ ए का उच्चारण तो ला में ए की मात्रा ले, जाने, जाने, जा, जा के साथ आ का उच्चारण तो जा में बड़े आ की मात्रा ने, ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा, ठीक है, जाने, जा के लिए, के, का के साथ ए का उच्चारण, के लिए, ली, ला के साथ ई का उच्चारण कम देर के लिए, ला में छोटी की मात्रा ए, ए लिखेंगे, ठीक है, लिए, लिए। श्रवण कुमार ने, श्रवण जैसा कि हमने ऊपर लिखा श्रवण कुमार, ऐसे ही लिखेंगे श्रा वा और अणा, श्रवण कुमार, का में छोटे ऊ की मात्रा, माँ में बड़े आ की मात्रा और र, कुमार, श्रवण कुमार ने, ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा, कांवर, ध्यान दें कांवर, का, का के साथ आ का उच्चारण तो है ही, लेकिन साथ में नाक से है का, तो उसके लिए चंद्र बिंदु का, वारावर, वा के साथ कोई उच्चारण नहीं, रा के साथ भी कोई उच्चारण नहीं, तो रा भी खाली वा भी खाली, कांवर, का वारावर, कांवर बनाई, बनाई, ब खाली क्यों बा के साथ कोई उच्चारण नहीं, ना, ना के साथ बड़े आ का उच्चारण तो ना में बड़े आ की मात्रा, ई, ई का उच्चारण देर तक तो बड़ी ई की मात्रा, बनाई। और बनाई और, और लिखेंगे, और ये भी बहुत सरल शब्द होता है, औ और लिखेंगे औ र, और, और भी बहुत सारे शब्द है। और दोनों पलड़ों में, दोनों, दो, दा के साथ ओ का उच्चारण तो दा में ओ की मात्रा दो, नो, ना के साथ भी ओ का उच्चारण है तो ना में भी ओ की मात्रा, लेकिन अनुसार बिंदु भी साथ रहेगी। नो, नाक से आवाज आ रही है। दोनों पलड़ों, ड़ों, पल, पल, पा और ला पल, पा के साथ कोई उच्चारण नहीं, ला के साथ भी कोई उच्चारण नहीं, तो पल ड़ों, ड़ों, ड़ा के साथ ओ का उच्चारण और नाक से उच्चारण होता है तो अनुसार बिंदु भी रख देते हैं, पल ड़ों, ठीक है, ड़ों में, माँ के साथ ए का उच्चारण तो अनुसार बिंदु भी है साथ में, में, माँ के साथ ए का उच्चारण में और अनुसार बिंदु में, पलड़ों में अंधे, अन, आ और आ के साथ अनुसार बिंदु लिख दें या आधा ना लिख दें तब भी कोई बात नहीं है। आ में अनुसार बिंदु और धा, धा के साथ का उच्चारण है धे, ए का उच्चारण धे, अंधे। माता पिता, माता, माँ के साथ आ का उच्चारण और ता के भी साथ आ का उच्चारण, माता, बीच में योग चिन्ह और पिता। पी, पा के साथ ई का उच्चारण छोटी ई की तो छोटी की मात्रा पी कम देर के लिए। ता, ता के साथ आ का उच्चारण तो ता में बड़े आ की मात्रा पिता, माता पिता को, का के साथ ओ का उच्चारण तो का में ओ की मात्रा को। बिठाया, बिठाया, बी, बा के साथ ई का उच्चारण है कम देर के लिए बी तो छोटी ई की मात्रा। ठाया, ठा के साथ आ का उच्चारण, ठा में बड़े आ की मात्रा, या के साथ भी आ का उच्चारण, या बिठाया तो या में भी बड़े आ की मात्रा, बिठाया, ठीक है, बिठाया। तथा, त, ता के साथ कोई उच्चारण, ता खाली, था के साथ आ का उच्चारण तो था में बड़े आ की मात्रा, तथा। तथा सारे, सारे, सा, सा के साथ आ का उच्चारण तो सा में बड़े आ की मात्रा, रे, रा के साथ ए का उच्चारण तो रा में ए की मात्रा, सारे। तीर्थों, तीर्थों जैसे हमने ऊपर लिखा था तीर्थों, ता में बड़ी की मात्रा और था, था में ओ की मात्रा, साथ में रेफ की मात्रा, अनुसार बिंदु भी, ठीक है। तीर्थों की, का के साथ का उच्चारण ई का, बड़ी ई का, यानी कि ई देर तक तो बड़ी, तीर्थों की यात्रा, या, या के साथ आ का उच्चारण तो या में बड़े आ की मात्रा, त्रा, त्रा के साथ भी आ का उच्चारण तो त्रा में भी बड़े आ की मात्रा, यात्रा। कराई, कराई, क, का के साथ कोई उच्चारण नहीं है तो का खाली, रा, रा के साथ बड़े का उच्चारण तो करा, कराई, अब लिखेंगे बड़ी ई, कराई, ठीक है, कराई, विराम लिख देंगे और इतना लिखा हुआ पढ़ लेंगे।
उनको तीर्थ यात्रा पर ले जाने के लिए श्रवण कुमार ने कांवर बनाई और दोनों पलड़ों में अंधे माता पिता को बिठाया तथा सारे तीर्थों की यात्रा कराई। आगे लिखेंगे माता पिता की माता, माँ, माँ के साथ आ का उच्चारण तो माँ में भी बढ़िया की मात्रा और ता के साथ भी बढ़िया की मात्रा माता, बीच में योग चिन्ह, पिता, पा में छोटी की मात्रा पी, ता में बढ़िया की मात्रा ता, माता पिता की, का के साथ ई का उच्चारण बड़ी ई का तो बड़ी ई की मात्रा, क्यों बड़ी ई यानी की देर तक है तो बड़ी ई की मात्रा, इस माता पिता की इस, ई और सा छोटी ई और सा इस प्रकार, प्र, प्र लिखेंगे, प्र यानी कि पा में पदेंद्रा प्र, कार का, का के साथ आ का उच्चारण, का में बढ़िया की मात्रा, र, रा के साथ कोई उच्चारण रा खाली। इस प्रकार सेवा, से, सा के साथ ए का उच्चारण से तो सा में ए की मात्रा, वा, वा के साथ बढ़िया का बढ़िया की मात्रा क्यों आ का उच्चारण हो रहा है तो सेवा। इस प्रकार सेवा करके, कर का और कर के, का के साथ ए का उच्चारण का में ए की मात्रा करके, इस प्रकार सेवा करके श्रवण श्रा और वा और वण, श्रवण कुमार, का में छोटे ऊ की मात्रा कु, माँ में बड़े की मात्रा माँ और कुमार, श्रवण कुमार का, का के साथ आ का उच्चारण, का में बड़े की मात्रा का, नामो ना, ना के साथ आ का उच्चारण तो ना में बड़े की मात्रा और म खाली नाम, माँ के साथ कोई उच्चारण नहीं है तो माँ खाली रहेगा। नाम संसार, सन, सा में अनुसार बिंदु सन, हिस्सा, सा के साथ आ का उच्चारण तो सा में बड़े की मात्रा संसार, रा के साथ कोई उच्चारण नहीं है तो रा खाली रहेगा, संसार यानी कि बिना मात्रा का। जहाँ पर हम खाली कहते हैं उसका मतलब होता है बिना मात्रा का, ठीक है। नाम संसार में, में माँ के साथ ए का उच्चारण, साथ में अनुसार बिंदु तो में, में अमर, अमर बहुत ही सरल शब्द है, तीन अक्षरों का बिना मात्रा का शब्द, आ मारा मर अमर, ठीक है, छोटा आ मारा मर अमर हो, हा के साथ ओ का उच्चारण तो हा में ओ की मात्रा हो गया, गया ग, गा खाली, गा के साथ कोई उच्चारण नहीं है, ग या, या के साथ आ का उच्चारण तो या में बढ़िया की मात्रा हो गया। विराम लिख देंगे और इतना पढ़ लेंगे। माता पिता की इस प्रकार सेवा करके श्रवण कुमार का नाम संसार में अमर हो गया।
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने हिंदी लिखने का अभ्यास किया, हिंदी लिखना सीखा। बहुत ही बारीकी से और हिज्जे कर करके हमने आपको हिंदी लिखना बताया है। तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और हमारे बहुत से साथी हैं जो लगातार हमारे वीडियो देख रहे हैं लेकिन उन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो साथियों आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जिन साथियों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और जो साथी अभी अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको भी बहुत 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 धन्यवाद। मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।